आप सभी का Bihar Anm 10709 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे और Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग का इंतजार कर रहे होंगे कि कितनी जल्दी Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया को शुरू की जाए। हम लगातार आपको Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित लेटेस्ट अपडेट आपको दे रहे हैं। दोस्तों आप लोगों से केवल हमारी एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि हम लगातार आपके लिए महत्वपूर्ण से महत्वपूर्ण अपडेट आपके लिए लेकर आते रहते हैं, फिर भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। दोस्तों आप लोगों से केवल एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लेटेस्ट अपडेट आपके लिए लेकर आए। दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम है कि Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित एग्जाम के लिए हमने पिछली वीडियो में बहुत बड़ी अपडेट आपको दे दी है। हमने आपको पिछली वीडियो में बता दिया है कि Bihar Anm 10709 भर्ती में एग्जाम होगा या नहीं। हमने आपको एक नोटिस के माध्यम से समझा दिया है कि Bihar Anm 10709 भर्ती में अब एग्जाम नहीं होगा, केवल मेरिट के ही आधार पर इस भर्ती को पूरा किया जाएगा। लेकिन बहुत से अभ्यर्थी ऐसे हैं जो लगातार यही सवाल कर रहे हैं कि सर क्या Bihar Anm 10709 भर्ती में मेरिट के ही आधार पर होगा, क्या एग्जाम के आधार पर होगा, आपके पास सबूत क्या है? तो दोस्तों हम आज उन सभी अभ्यर्थियों के सवालों के जवाब इस वीडियो के माध्यम से देना चाहते हैं। लेकिन सबसे पहले हम उन सभी अभ्यर्थियों से ये कहना चाहते हैं कि वो लोग जो सब लोग कमेंट कर रहे हैं, आप वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट आपके लिए लेकर आएँ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो हम इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट कहां से लेकर आएंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम है कि Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित एक नई नोटिस जारी की गई थी, जिसमें साफ निर्देश दिया गया था कि Bihar Anm 10709 भर्ती में अब एग्जाम होगा। ऐसे में बहुत से छात्र जो थे वो लगातार यही सवाल कर रहे थे कि Bihar Anm 10709 भर्ती में एग्जाम होगा या नहीं। तो उन छात्रों से हम कहना चाहते हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में अब कोई एग्जाम नहीं होगा। केवल Bihar Anm 10709 भर्ती की जो ज्वाइनिंग प्रक्रिया होगी वो केवल मेरिट के ही आधार पर होगी। आपके सभी शैक्षिक योग्यता के अंकों को जोड़कर एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी और उसी मेरिट लिस्ट के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। मतलब दोस्तों Bihar Anm 10709 भर्ती में आपके मेरिट के आधार पर एक कटाप निर्धारित किया जाएगा और उसी कटाप के आधार पर आपकी काउंसलिंग होगी और काउंसलिंग प्रक्रिया में सभी अभ्यर्थी भाग लेंगे। जो छात्र काउंसलिंग प्रक्रिया में भाग लेंगे और जिनका सिलेक्शन होगा वो मेरिट के ही आधार पर होगा। तो हम दोस्तों आप लोगों से कहना चाहते हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती में कोई एग्जाम नहीं होने वाला है, केवल इस भर्ती को मेरिट के ही आधार पर पूरा किया जाएगा। इस बार जितने भी कैंडिडेट हैं उनको मेरिट बेस पर ही चांस मिलने वाला है। एग्जाम बेस पर अगली बार सभी अभ्यर्थियों को चांस मिलेगा। जब बिहार में बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों का नई नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा तो उस भर्ती में एग्जाम होगा, लेकिन इस भर्ती में कोई एग्जाम नहीं होने वाला। तो दोस्तों, अगर आप Bihar Anm 10709 भर्ती में ऑनलाइन आवेदन कर चुके हैं और ऑनलाइन आवेदन कर दिया है और काउंसलिंग का इंतज़ार कर रहे हैं तो यह वीडियो आप लोगों के लिए आज बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया है, क्योंकि एग्जाम के संबंध में लगातार आप बार-बार कमेंट कर रहे हैं और यही पूछ रहे हैं कि एग्जाम हो गया या नहीं। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि Bihar Anm 10709 भर्ती में कोई एग्जाम नहीं होने वाला, केवल इस भर्ती को मेरिट के ही आधार पर पूरा किया जाएगा। क्योंकि आपको तो मालूम होगा कि बिहार में जब इस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया था तो उसमें साफ निर्देश दिया गया था कि बिहार में anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया केवल मेरिट के ही आधार पर होगी। आइए अब बात करते हैं, कुछ सव-, अ, कुछ छात्र ऐसे हैं जो लगातार यही सवाल कर रहे हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती में एग्जाम नहीं होगा, ऐसा क्या आपके पास सबूत है? तो दोस्तों, हम ऐसे छात्रों को सबूत कुछ देना चाहते हैं। तो दोस्तों, पहला सबूत ये है कि Bihar Anm 10709 भर्ती में एग्जाम के संबंध में कोई अभी तक ऑफिशियल अपडेट नहीं जारी की गई है, कोई अभी आयोग के माध्यम से नोटिस नहीं जारी की गई है कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में अब एग्जाम होगा। दोस्तों, जो Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में अगर एग्जाम होगा ऐसी कोई नोटिस जारी की गई है तो आप हमें ज़रूर बताएँ। दोस्तों, Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में एग्जाम के संबंध में कोई नोटिस नहीं जारी की गई है। दोस्तों, जो एक नोटिस वायरल किया जा रहा था उस नोटिस को आप एक बार फिर से चेक कर लीजिए, उसमें देख लीजिए, उसमें Bihar Anm दस दस हज़ार सात सौ नौ भर्ती का कोई जिक्र नहीं है। इसलिए यही अनुमान लगाया जा रहा है कि Bihar Anm 10709 भर्ती में जो होगा वो मेरिट के ही आधार पर होगा। ये सबूत नंबर एक था। अब बात करते हैं सबूत नंबर दो। दोस्तों, Bihar Anm 10709 भर्ती के हम सबूत नंबर दो आपको देने जा रहे हैं। दोस्तों, किसी भी, भी, भी भर्ती की एक नियमावली होती है। जब किसी भी भर्ती का विज्ञापन निकाला जाता है तो उस विज्ञापन के अनुसार सभी अ-, अभ्यर्थी को एक नोटिस जारी की जाती है और उसी नोटिस के मुताबिक सभी छात्र उसमें ऑनलाइन आवेदन करते हैं। ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया पूरी करने के बाद एक एग्जाम या मेरिट का समय निर्धारित किया जाता है। फिर सभी छात्रों की चयन प्रक्रिया एक नियमावली के मुताबिक होती है। इसलिए आयोग ने भी ऐसा किया था। आयोग ने एक नोटिस जारी किया था कि इस भर्ती को मेरिट के ही आधार पर पूरा किया जाए। सभी अभ्यर्थी जो थे वो मेरिट के ही आधार पर इसमें ऑनलाइन आवेदन कर चुके हैं।
अगर Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में आयोग कुछ परिवर्तन करता तो सबसे पहले सभी छात्रों को एक नोटिस जारी करके सूचित करता, लेकिन आयोग ने कोई भी सूचना अभी तक नहीं दी है। तो नियम नंबर दो या सबूत के आधार पर हम कह सकते हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती में मेरिट के ही आधार पर होगी। नियम सबूत नंबर तीन देना चाहते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें सबूत नंबर तीन की तो Bihar Anm 10709 भर्ती में मेरिट के ही आधार पर सिलेक्शन किया जाएगा, ऐसा विज्ञापन में साफ शब्दों में वर्णित है। अब हम बता दें कि आयोग आयोग का नियम क्या होता है। अगर आयोग किसी भर्ती का विज्ञापन एक बार जारी कर देता है तो उस भर्ती को हर हाल में पूरा करना होता है। अगर उस भर्ती को किसी कारणवश रोकना होता है तो आयोग सबसे पहले उस भर्ती के संबंध में एक नोटिस जारी करता है कि इस भर्ती प्रक्रिया को इस कारण से रोका जा रहा है और इस कारण से परिवर्तित किया जा रहा है। लेकिन आयोग ने अभी तक ऐसा कुछ नहीं किया है। ऐसा यही अनुमान लगाया जा रहा है कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में मेरिट के ही आधार पर होगी। सबूत नंबर चार, अगर अगर किसी भर, भर्ती का विज्ञापन निकाला जाता है तो भर्ती के जब विज्ञापन निकाला जा, जाता है तो उस भर्ती के विज्ञापन में आवेदन होने के पश्चात लगभग छः से सात महीना बीत जाने के बाद कोई भी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। अगर परिवर्तन किया जाएगा तो उस भर्ती को हर हाल में रद्द किया जाना है। तो दोस्तों, आयोग ने अभी तक कुछ ऐसा नहीं किया है, ना ही भर्ती में किसी भी प्रकार का परिवर्तन किया है, ना ही भर्ती का को रद्द किया है। इसी के आधार पर हम कह सकते हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती में अब की बार मेरिट वाले छात्रों का चांस होने वाला है। जो भी छात्र Bihar Anm 10709 भर्ती में ऑनलाइन आवेदन किए थे उनके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है। यह भर्ती Bihar Anm 10709 भर्ती में केवल मेरिट के ही आधार पर होने वाली है। आपके सभी शैक्षिक योग्यता के अंकों को जोड़कर एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, उसी मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो दोस्तों, आप लोग टेंशन फ्री हो जाए और अपने अपने सभी डॉक्यूमेंट को एक बार क्लियर कर लें और इकट्ठा कर लें। जैसे ही आयोग Bihar Anm 10709 भर्ती के संबंध में ऑफिशियल अपडेट जारी करेगा तो सबसे पहले हम आपको अपने चैनल के माध्यम से सूचित करेंगे। लेकिन दोस्तों, आप लोगों का भी एक कर्तव्य है कि आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को जितना हो सके उतना अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि ये लेटेस्ट अपडेट सबको मिल सके। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में एक बार ज़रूर बताएं।